नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज है एक जनवरी 2023, नया साल है। फ्रेंड्स, आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। नया साल आपकी ज़िंदगी में खुशियां और तरक्की लेकर आए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपके लिए जो टॉपिक लेकर आया हूं उस टॉपिक का नाम है भारत में वर्तमान में कौन क्या है, एक जनवरी 2023 तक अपडेटेड। इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, table tennis federation of India यानी कि टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए मेघना अहलावत। मेघना अहलावत जो है फ्रेंड्स, ये table tennis federation of India यानी कि टीटीएफआई की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। टीटीएफआई की बात कर लेते हैं। भारत में जो टेबल टेनिस का खेल होता है उसे टीटीएफआई संस्था रेगुलेट करती है। इसकी स्थापना हुई थी 1926 में। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है और महासचिव हैं अरुण कुमार बनर्जी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनिल चौहान। अनिल चौहान जो है फ्रेंड्स, ये भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझ लेते हैं। उत्तराखंड के लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान बिपिन रावत के बाद भारत के दूसरे नंबर के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस बने हैं। सीडीएस एक चार स्टार जनरल अधिकारी होता है जो सभी तीनों सैन्य सेवाओं थल सेना, नौसेना और भारतीय वायुसेना के मामलों में रक्षा मंत्री के प्रधान सैन्य सलाहकार के रूप में कार्य करता है। एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स आप स्टार मार्क कर लीजिए। भारत की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी जिसका नाम है कांग्रेस, जिसे कि हम आईएनसी भी बोलते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए मल्लिकार्जुन खड़गे। मल्लिकार्जुन खड़गे आईएनसी के यानी कि भारतीय कांग्रेस पार्टी के नए अध्यक्ष बने हैं। आईएनसी की बात करें फ्रेंड्स, इसकी स्थापना हुई थी ब्रिटिश राज में 28 दिसंबर 1885 को। संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भारत के नए उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए जगदीप धनखड़ भारत के नए उपराष्ट्रपति बने हैं। जगदीप धनखड़ भारत के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं। इन्होंने वेंकैया नायडू का स्थान लिया है। अगला क्वेश्चन, भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी अरुण गोयल। अरुण गोयल भारत के नए चुनाव आयुक्त बने हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे हुई है ईसीआई की। मैं आपको बताना चाहता हूँ, चुनाव आयुक्त या मुख्य चुनाव आयुक्त जो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंडर कार्य कर, कार्य करता है।
ईसीआई की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 में। भारत में, भारत के किसी भी राज्य में या कोई भी जो चुनाव होते हैं फ्रेंड्स भारत में, उसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही मतलब रेगुलेट करता है, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और मैं आपको बताना चाहता हूँ भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार। और उप चुनाव आयुक्त कौन है? अजय भादु। और नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? अरुण गोयल, ठीक है। आपने कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे चुनाव आयुक्त की बात हो रही है, यहाँ पे मुख्य चुनाव आयुक्त की बात हो रही है, दोनों अलग हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का option A Roger Binny. Roger Binny BCCI के नए अध्यक्ष बने हैं। ये है रॉजर बिन्नी जी की फोटो। फ्रेंड्स आपको मैं सभी क्वेश्चन जो है फोटो के साथ समझा रहा हूँ ताकि आपको हर क्वेश्चन समझने में आसानी रहे और लंबे समय तक आपको याद रहे। अब देखो फ्रेंड्स, बीसीसीआई की बात हुई है, पूरे विश्व में जो क्रिकेट का मैच होता है उसे आईसीसी रेगुलेट करती है, वैसे ही भारत में जो क्रिकेट का खेल होता है उसे बीसीसीआई रेगुलेट करती है। 1928 में इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है, सचिव हैं जय शाह और उपाध्यक्ष कौन है? राजीव शुक्ला। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, प्रसार भारती के नए सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी गौरव द्विवेदी प्रसार भारती के नए सीईओ बने हैं। प्रसार भारती की बात हुई है, 23 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को स्थापना हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A Subhrakant Panda. Subhrakant Panda FICCI के नए अध्यक्ष बने हैं। FICCI stands for Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, ये इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ सत्ताईस में स्थापना हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन, डबल स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को आप। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जिसे कि फ्रेंड्स सेबी कहा जाता है, के अध्यक्ष कौन है? सही आंसर होगा option D Madhabi Puri Buch. Madhabi Puri Buch जो है फ्रेंड्स ये सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। ये भी आपको याद रखना है कि सेबी की जो पहली बार जो कोई महिला अध्यक्ष बनी है ना, उनका नाम है माधवी पुरी बुच और ये इनकी फोटो है फ्रेंड्स। अब देखो फ्रेंड्स, बात सेबी की हुई है ना, सेबी का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है Securities Exchange Board of India. इसका मुख्यालय मुंबई में है। भारत में जितने भी स्टॉक एक्सचेंज होते हैं जैसे एनएसई, बीएसई हो गया, इनको रेगुलेट करता है सेबी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी राजीव कुमार भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं और राजीव कुमार भारत के 25वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन करवाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने आप सभी के लिए इस वीडियो में एक गिफ्ट रखा है। गिफ्ट में फ्रेंड्स क्या होगा कि मैं आपसे लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट लेने वाला हूँ। आप सभी ने फ्रेंड्स दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। दस लक्की स्टूडेंट जो अपना आंसर बिल्कुल सही देंगे फ्रेंड्स, उनको हमारी तरफ से जो हमारी जनवरी से लेकर दिसंबर तक की जो हमारी eBook है फ्रेंड्स, जिसमें कि हमने करीब छः से सात हज़ार तक के बीच क्वेश्चंस रखे हैं, साथ में पचास Practice Set भी है उस eBook में, वो बिल्कुल फ्री दिया जाएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको इतनी यकीन दिलाता हूँ कि 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हमारी eBook से देखने को मिल जाएगा अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको इस eBook को बाय करना है तो उसका लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नहीं तो फ्रेंड्स आपने अपना टेस्ट देना है, कॉमेंट बॉक्स में दस लकी स्टूडेंट को हमारी तरफ से हमारा ये eBook दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका सैंपल मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा कि हमारी eBook कैसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी अजय भादु भारत के नए उपचुनाव आयुक्त बने हैं। Next question, double star mark कर लीजिए इस क्वेश्चन को। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि सी एस आई आर की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर होगा option D Nallathambi Kalaiselvi. Nallathambi Kalaiselvi C S I R की पहली महिला महानिदेशक बनी है, ये आपको याद रखना है। सी एस आई आर का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है council of scientific and industrial research. इसकी स्थापना हुई थी छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बयालीस को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि एन एस सी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का, सही आंसर है इसका option D Rajeev Laxman Karandikar N S C यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष बने हैं। और इसका गठन कब हुआ था? दो हज़ार पाँच में हुआ था। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। इस क्वेश्चन को भी आप स्टार मार्क कर लीजिए। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड है। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स इस टॉपिक से हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप एक एक क्वेश्चन एग्जाम से पहले अच्छे से रट लेना, एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आप सभी को। अगला क्वेश्चन, खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि के वी आई सी के नए सी ई ओ कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B Vineet Kumar K V I C के नए सी ई ओ बने हैं। K V K V I C stands for Khadi and village industries commission, ये इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है। हिंदी में होता है खादी और ग्रामोद्योग आयोग। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है। अध्यक्ष है मनोज कुमार। अगला क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आई ओ ए की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी पी टी उषा, जो कि एथलीट है फ्रेंड्स। ये आई ओ ए यानी भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं। आई ओ ए की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड यानी कि एन डी डी बी के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option C Minesh C Shah. Minesh C Shah जो हैं ये एन डी डी बी यानी कि राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के नए प्रबंध निदेशक बने हैं। N D D B stands for national dairy development board. उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? गुजरात में है।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option C K V Shaji. K V Shaji जो हैं ये राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। नाबार्ड का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. उन्नीस सौ बयासी में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि ए आई सी टी ई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option C T G Sitaram. A I C T का फुल फॉर्म होता है All India Council for Technical Education. नवंबर 1945 में स्थापना हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन, सेबी द्वारा बीएसई का नया एमडी एंड सीईओ किसे बनाया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सुंदररमन राममूर्ति को। फ्रेंड्स बीएसई का नया एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। BSE stands for Bombay Stock Exchange, Bharat का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई, महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी अरुण कुमार सिंह तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के नए अध्यक्ष बने हैं। ONGC stands for Oil and Natural Gas Corporation. स्थापना हुई थी 14 अगस्त 1956 को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है और आपके RAVI Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। फ्रेंड्स आपका लाइक और शेयर ही मुझे मोटिवेट करता है अगली वीडियो के लिए। और आप सभी की डिमांड आ रही थी RAVI Sir आप लाइव आइए, तो मैं लाइव आ चुका हूँ अपने ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर जिसका नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स। ठीक है, रवि अदिति ब्लॉग्स पर फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब जरूर करिए। यहाँ पे आप अपने RAVI Sir को और अदिति मैम को देख सकते हो लाइव, यहाँ पे हमारा ब्लॉग देख सकते हो आप। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी हैं। आपको बताना चाहता हूँ भारत की पंद्रहवीं नंबर की राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू जी। और आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स ये पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं और इनका संबंध है संथाल जनजाति से। ये भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। वहीं दूसरी ओर मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स ये ओडिशा राज्य की हैं। अगला क्वेश्चन, कोयला मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अमृत लाल मीना। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय रबड़ उद्योग संघ एआईआरआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए रमेश केजरीवाल। एआईआरआई का फुल फॉर्म होता है All India Rubber Industries Association. मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्यसभा की आचार समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए प्रकाश जावड़ेकर राज्यसभा की आचार समिति के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण एनएमए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए किशोर कुमार बासा।
NMA national monuments authority इसका फुल फॉर्म होता है। मार्च 2010 को इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भारत की नई लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए कौन बनी है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी भारती दास भारत की नई लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए बनी है। भारती दास सीजीए का पद संभालने वाली सत्ताईसवीं अधिकारी हैं। सीजीए का स्टैंड फुल फॉर्म होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। अगला क्वेश्चन, भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बनेंगे? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। और फ्रेंड्स उनचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? उदय उमेश ललित। खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option C Manoj Kumar. Friends आप सभी के लिए ना गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ गुड न्यूज़ ये है कि फ्रेंड्स हमारी जो अर्धवार्षिक की किताब है और जो वार्षिकी eBook है, ठीक है फ्रेंड्स, वार्षिकी eBook मतलब एक जनवरी से लेकर, ठीक है, दिसंबर 2022 तक इसके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने अपनी वार्षिकी eBook में डाला है फ्रेंड्स। सबसे खास बात क्या है कि फ्रेंड्स इसमें हमने 5000 तक के क्वेश्चन, 5000 तक क्वेश्चन रखे हैं और लास्ट में 40 Practice Set भी रखा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। अब तक की सबसे बेस्ट बुक है ये। फिर जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक हैं इसमें वो भी हमने इंक्लूड कर दिया हुआ है इसमें। जैसे आप फ्रेंड्स ये इसका इंडेक्स देख सकते हो, मोदी मंत्रिमंडल वर्तमान में कौन क्या है, भारत में पहली बार, विश्व में पहला महत्वपूर्ण दिवस, जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक है फ्रेंड्स वो भी हमने इसमें इंक्लूड किया। जैसे आईपीएल हो गया, फीफा हो गया, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें इंक्लूडेड है, बजट वाले टॉपिक सभी इंक्लूडेड हैं, ठीक है। जैसे आप क्वेश्चन देख सकते हो, मोदी मंत्रिमंडल का क्वेश्चन ये सारे हमने यहाँ पे इस तरीके से रखे हुए हैं। वर्तमान में कौन क्या है सभी हमने टाइप वाइज रखे हैं यहाँ पे ताकि आपको समझने में आसानी रहे, ठीक है फ्रेंड्स। आप क्वेश्चन देख सकते हो, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं बचेगा जो मैंने आपको अपनी eBook में ना रखा हो और आपके एग्जाम में आ जाए। मतलब फ्रेंड्स 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हमारी eBook से देखने को मिलने वाले हैं फ्रेंड्स, ठीक है। ये आप क्वेश्चन देख सकते हो, भारत में पहला, ठीक है, जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो देश का पहला एलपीजी युक्त धुआं मुक्त राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। मतलब सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने इसमें eBook में रखे हुए हैं, ठीक है। 90% तक का डिस्काउंट हमने रखा हुआ है ताकि आपको बहुत ही कम कीमत में फ्रेंड्स आपको ये eBook आप इसे बाई कर सकते हो। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। आप ये टॉपिक देख सकते हो, महत्वपूर्ण दिवस वाले टॉपिक हमने सारे डाल दिए हैं इसमें, ठीक है। जितने भी टॉपिक, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं दिसंबर तक, ये थीम वाले क्वेश्चन, महत्वपूर्ण दिवस और उनके थीम। उसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आइए, मतलब जितने भी टॉपिक हैं फ्रेंड्स देख सकते हो, महोत्सव वाला सभी क्वेश्चन डाल दिया है। और फ्रेंड्स ये लास्ट में हमने Practice Set भी रखा है इसके बीच में, ठीक है, ताकि आपको बाद में टेस्ट देने में आसानी रहे, ठीक है। फ्रेंड्स मैं आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आप इसको बाय कर सकते हो और अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बना सकते हो। वहीं फ्रेंड जो अर्धवार्षिकी किताब है इसको आप फ्लिपकार्ट या अमेजोन से खरीद सकते हो, जो अर्धवार्षिकी किताब है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। आईसीएआर गन्ना प्रजनन संस्थान की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? सही आंसर होगा इसका option B doctor G Hema Prabha. बात फ्रेंड्स यहाँ पे आईसीएआर की हुई है, इसकी स्थापना 1912 में हुई थी, मुख्यालय कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन, भारतीय गुणवत्ता परिषद क्यूसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी जक्षय शाह। जक्षय शाह भारतीय गुणवत्ता परिषद यानी कि क्यूसीआई के नए अध्यक्ष बने हैं। भारत के नए महान्यायवादी कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A R Venkataramani Bharat के नए महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल बने हैं और ये भारत के सोलहवें नंबर के महान्यायवादी बने हैं। इन्होंने के के वेणुगोपाल का स्थान लिया है। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A Dilip Tirkey hockey India के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन स्टार मार्क कर लीजिए। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B Samir V Kamat. DRDO के नए अध्यक्ष बने हैं। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन हिंदी में फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। सेम वीडियो फ्रेंड्स अगर आप इंग्लिश में देखना चाहते हो तो रवि क्लासेस को सब्सक्राइब कर लीजिए। और टॉपिक वाइज अगर आपने current affairs पढ़ना है और टॉपिक वाइज जीके पढ़ना है, यहाँ पे मेरी पॉलिटी क्लास चल रही है तो मेरा दूसरा चैनल है current affairs बाय रवि, इसको भी सब्सक्राइब कर लें। भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी कि आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B Anish Dayal Singh ITBP के नए महानिदेशक यानी कि डीजी बने हैं। ITBP stands for Indo Tibetan border police. स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option D Sujai Lal Thaosen CRPF के नए महानिदेशक बने हैं। स्थापना हुई थी 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को सीआरपीएफ की। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजीव बहल। भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नए सचिव कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B Rajesh Verma. Next question, राष्ट्रीय सुशासन केंद्र एनसीजीजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है option B Bharat Lal. All India Radio के समाचार सेवा प्रभाग की नई महानिदेशक कौन बनी हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी वसुधा गुप्ता। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा option C Suresh N Patel. Next question, प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ की नई निदेशक कौन बनी हैं? सही आंसर होगा option C Shweta Singh. Press सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B Satyendra Prakash. Indian Premier League यानी कि आईपीएल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अरुण सिंह धूमल। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option D Himanshu Pathak ICAR के नए महानिदेशक बने हैं। स्थापना हुई थी 15 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान एनआईआई के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए देबाशीष मोहंती।
अगला क्वेश्चन, भारत व्यापार संवर्धन संगठन यानी कि आईटीपीओ के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, प्रदीप सिंह खरोला। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एनडीएमए के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मृणालिनी श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई की अध्यक्ष कौन बनी हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, संगीता वर्मा, जो कि कार्यवाहक बनी है। सीसीआई का फुल फॉर्म होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। 14 अक्टूबर 2003 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिरीक्षक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, प्रवीण छाबड़ा। एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। 1986 में स्थापना हुई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, विनीत सरन। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ एआईएफएफ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A, Kalyan Chaubey. AIFF का फुल फॉर्म होता है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन। 23 जून उन्नीस सौ सैंतीस को स्थापना हुई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन स्टार मार्क कर लीजिए। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, परमेश्वरन अय्यर नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं। नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. 1 जनवरी 2015 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अध्यक्ष है नरेंद्र मोदी जी, उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option B, S L Thaosen SSB के नए महानिदेशक बने हैं। एसएसबी फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है सशस्त्र सीमा बल। 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को स्थापना हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, संजीव कपूर भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक बने हैं। भारतीय वायुसेना का स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। हर साल वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। वायुसेना के उप प्रमुख हैं संदीप सिंह। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B, Nitin Gupta CBDT के नए अध्यक्ष बने हैं। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीबीडीटी की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन डबल स्टार मार्क कर लीजिए। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? सही आंसर होगा option C, S Somanath ISRO के अध्यक्ष का नाम है। इसरो का मुख्यालय है बेंगलुरु, कर्नाटक में। अगला question, steel authority of India limited यानी कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सोमा मंडल को। सेल की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सेल की स्थापना हुई थी 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, दिनकर गुप्ता।
स्थापना हुई थी 2009 में एनआईए की, मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को भी। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी कि बीसीएएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है option A Zulfikar Hasan. M B Zulfikar Hasan BCAS के नए अध्यक्ष, नए महानिदेशक बने हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए राजेश गेड़ा। भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी मनोज पांडे भारतीय थल सेना के नए प्रमुख बने हैं। भारतीय थल सेना के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A B S Raju. Bharat के नए नौसेना प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B R Hari Kumar. भारतीय नौसेना का मुख्यालय नई दिल्ली में है फ्रेंड्स, और नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है हर साल। अगला क्वेश्चन, भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option A V Anant Nageswaran. Rajya Sabha के नए महासचिव कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रमोद चंद्र मोदी। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ, राज्यसभा के जो उपसभापति हैं उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के जो विपक्षी नेता हैं उनका नाम मल्लिकार्जुन खड़गे है और राज्यसभा में सदन के नेता कौन है? पीयूष गोयल। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नए निजी सचिव कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी विवेक कुमार। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने ना आप सभी के लिए अपनी वेबसाइट को भी लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com. Friends अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, हमने क्या किया है, जो भी हमारी वीडियोस आती हैं उसके नोट्स हमने यहाँ पे अपलोड कर दिए हैं, ठीक है। तो आप कभी-कभी फ्रेंड्स सिचुएशन ऐसी आती है कि आप वीडियो नहीं देख सकते, आप सिर्फ पढ़ सकते हो। तो फ्रेंड्स आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करिए। फ्रेंड्स ये एक तरह का ऑनलाइन किताब है जहाँ पे आपको हर टॉपिक्स के नोट्स मिल जाते हैं। सबसे खास बात क्या है कि बिल्कुल फ्री है आप सभी के लिए फ्रेंड्स ये, ठीक है। तो हमारे वेबसाइट पर विजिट करिए, गूगल पर जाके सर्च करिए या किसी भी इंटरनेट ब्राउजर पर जाके सर्च करिए W W W dot Ravi study I Q G K dot com. अगला क्वेश्चन, भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B S S Mundra. स्थापना कब हुई थी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की? 9 जुलाई 1875 को। मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी के अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए विजय सांपला। और स्थापना हुई थी 19 फरवरी 2004 को, नई दिल्ली में मुख्यालय है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महासचिव महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option C M A Ganapathy. राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के नए महानिदेशक बने हैं। एनएसजी की स्थापना 1986 में हुई थी, मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में।
अगला क्वेश्चन, स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को। संघ लेख संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A doctor Manoj Soni. संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने हैं। UPSC stands for Union Public Service Commission. एक अक्टूबर 1926 को स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A doctor S Raju भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक बने हैं। अगला क्वेश्चन, सैन्य अभियान के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option A Manoj Kumar Katiyar, DGMO के नए डीजीएमओ बने हैं भारत के। अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना के नए deputy chief of army staff कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option C Chennira Bansi Ponnappa deputy chief of army staff बने हैं, ये आपको याद रखना है। भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option D G Ashok Kumar Bharat के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक बने हैं। भारतीय तटरक्षक का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option C Virendra Singh Pathania, ICG का नया महानिदेशक इनको नियुक्त किया गया है। वीरेंद्र सिंह पठानिया भारतीय तटरक्षक के 24वें महानिदेशक बने हैं। फ्रेंड्स, जो हमारी eBook है जनवरी से लेके दिसंबर 2022 तक की, ठीक है, उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। फ्रेंड्स, आप इस eBook पे क्लिक करके आप इस बुक को बाय कर सकते हो और अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यकीन मानिए फ्रेंड्स, अब तक का इससे बेस्ट eBook आपको मार्केट में नहीं मिलने वाला। मतलब फ्रेंड्स, अगर आप खरीदोगे भी ना तो 300 से 400 का मिलेगा, लेकिन हमारी जो eBook है फ्रेंड्स वो हंड्रेड रुपीज़ के अंदर अंदर है। मतलब बहुत ही मिनिमम डिस्काउंट पर हमने अपनी eBook को रखा हुआ है। अगला question, research and analysis wing raw के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए सामंत गोयल। अगला क्वेश्चन, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र वीएसएससी के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A doctor Unni Krishnan Nair VSSC के नए निदेशक बने हैं। Broadcast audience research council India BARC India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी शशि सिन्हा। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option B M Jagdish Kumar. FICCI के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option A Arun Chawla FICCI के नए महानिदेशक बने हैं। FICCI stands for Federation of Indian Chambers Commerce and Industries. उन्नीस सौ सत्ताईस में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई की नई अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर होगा इसका option C Alka Upadhyay. Exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि आईएसपीए के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी जयंत पाटिल। उपाध्यक्ष बने हैं राहुल वत्स।
भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर होगा ऑप्शन सी विवेक राम चौधरी। रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर होगा इसका option D GAV Reddy. Chief of staff committee यानी कि सीओएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी मनोज मुकुंद नरवणे। केंद्रीय प्रत्यक्ष केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी विवेक जौहरी को। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी सत्यनारायण प्रधान। एनसीबी की स्थापना हुई थी 14 मार्च 1986 को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अतुल करवाल। एनडीआरएफ मतलब नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, 19 जनवरी 2006 को स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। महानिदेशक हैं अतुल करवाल। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी शील वर्धन सिंह सीआईएसएफ के नए महानिदेशक बने हैं। सीआईएसएफ का फुल फॉर्म स्थापना हुई थी 10 मार्च 1969 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी विवेक गोगिया। अगला क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर होगा option A Anil Kumar Lahoti. Anil Kumar Lahoti railway board के नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं और इनकी नियुक्ति हाल ही में हुई है अभी। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बनी हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेखा शर्मा राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष बनी हैं। नेशनल कैडेट कोर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी गुरबीर पाल सिंह। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी ओम बिरला। लोकसभा का जो नया महासचिव बने हैं उनका नाम है उत्पल कुमार सिंह। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दीजिए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है फ्रेंड्स, ठीक है। और आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम Ravi study I Q G K, जहाँ पे आपको पीडीएफ्स और वीडियो के नोट्स मिल जाते हैं। बैड बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी पदम कुमार माधवन। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अरुण कुमार मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के नए अध्यक्ष बने हैं। एनएचआरसी फुल फॉर्म होता है national human rights commission English में। स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अध्यक्ष है अरुण कुमार मिश्रा।
भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर कौन हैं? सही आंसर होगा इसका option A Shaktikanta Das. RBI Reserve Bank of India full form होता है इंग्लिश में। मुंबई महाराष्ट्र में मुख्यालय है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का नाम है, चार डिप्टी गवर्नर हैं, एक है M Rajeshwar Rao, M K Jain, T Ravishankar और एम डी पात्रा। देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option D Suresh N Patel. राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था नाडा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए सिद्धार्थ सिंह लोंगचाम। अगला क्वेश्चन, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एएआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी संजीव कुमार। फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको कुल मिलाकर एक सौ चौदह क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। एएआई का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी अरिंदम बागची। किसे सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी राजीव चौधरी। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बात बीआरओ की हुई है तो बीआरओ के बारे में बता देता हूँ। Border road organisation full form होता है। सात मई उन्नीस सौ साठ को स्थापना हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन, देश के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन बने हैं? सही आंसर होगा इसका option D Girish Chandra Murmu. Girish Chandra Murmu जो है फ्रेंड्स, ये भारत के नए कैग यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक बने हैं। अगला क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल सेवा आरपीएफएस के महानिदेशक कौन हैं? सही आंसर होगा इसका option C Sanjay Chandra. Athletics Federation of India AFI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option A Adille Sumariwalla Athletics Federation of India के नए अध्यक्ष बने हैं। भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर होगा इसका option B Yashvardhan Sinha. National School of Drama NSD के नए चेयरमैन कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी परेश रावल। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option D Pawan Goenka. Next question है हमारा, 2023 में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी अजीत डोभाल। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option C doctor P D Vaghela. पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए नंद किशोर सिंह। केंद्रीय अन्वेषण विभाग सीबीआई के महानिदेशक कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी सुबोध कुमार जायसवाल।
भारत के पहले लोकपाल कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी, पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल बने हैं। फ्रेंड्स, हमारी जो eBook है इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप इस eBook को बाय कर सकते हो। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का बेहतरीन पार्ट आ गया है, दो क्वेश्चन का टेस्ट। आप सभी ने दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी ज़रूर बताना है। दस लकी स्टूडेंट जो अपना आंसर बिल्कुल सही देंगे फ्रेंड्स, उन्हें हमारे पूरे साल की जो eBook है वो बिल्कुल फ्री दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी ने अपना आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। वीडियो कैसी लगी ये भी ज़रूर बताना है। पहला क्वेश्चन है, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन टेस्ट का, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो कैसी लगी ये भी आपने ज़रूर बताना है। फ्रेंड्स, वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो और वीडियो की क्वालिटी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। और फ्रेंड्स, आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर पढ़ना है फ्रेंड्स वो भी मुझे आप ज़रूर बताइए, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। और फ्रेंड्स, आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम है RAVI Study IQ GK। आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए जिसका नाम भी Ravi study I Q G K। मैं आपके सारे डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, हमने वेबसाइट भी आपके लिए लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com. आपको गूगल ब्राउज़र पे या किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र पे सर्च करना है, हमारी वेबसाइट आपको मिल जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जनवरी 2022 से लेके दिसंबर 2022 तक की जो eBook है वो लॉन्च हो चुकी है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इस eBook को बाय कर सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.